आज की इस वीडियो में हम आपको airtel sim के लिए switch off code बताने जा रहे हैं। इन कोड्स को डायल करके आप अपनी airtel sim को चालू रखते हुए भी आप अपनी airtel sim को स्विच ऑफ बता सकते हैं। कोई भी इनकमिंग कॉल आपके फ़ोन पे नहीं आएगी, कोई भी आपके फ़ोन पे कॉल करेगा, आपकी सिम के नंबर पे कॉल करेगा, उसको स्विच ऑफ बताएगा। आप सबको कॉल कर पाएंगे, आप अपने फ़ोन पे इंटरनेट चला पाएंगे, लेकिन इस कोड को डायल करने के बाद आपके फ़ोन पे कोई दूसरा कॉल नहीं कर पाएगा, उसको स्विच ऑफ बताएगा। इसके लिए आपको क्या करना है, देखिए आपको अपने फ़ोन का इस तरीके से आपको डायलर पैड ओपन करना है। यहाँ पे आपको एक कोड लगाना है, डबल स्टार इस तरीके से टू वन फिर स्टार लगाना है। इसके बाद कोई भी एक मोबाइल नंबर आपको इस तरीके से आपको डालना है, दस डिजिट का, दस अंक का मोबाइल नंबर आपको डालना है। मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको स्विच ऑफ वाला ही डालना है। आपका कोई भी नंबर, पुराना नंबर जो हमेशा स्विच ऑफ रहता हो, वही नंबर आपको यहाँ पे डालना है। चालू नंबर यहाँ पे आपको नहीं डालना है, एक बात ध्यान रखिएगा। यहाँ पे ये जो नंबर डालना है, यहाँ पे ये double star two one star के बाद यहाँ पे बंद नंबर ही आपको डालना है। अगर आपके पास कोई भी नंबर नहीं है तो यहाँ पे आप नाइन नाइन आप टेन टाइम आप डाल दीजिएगा, नाइन नाइन ये रॉन्ग नंबर होता है, ये नंबर आप डालिएगा। इसके बाद हैश लगा के आप अपनी airtel की सिम से इस तरीके से आप इस कोड को डायल करिएगा। तो कोड को डायल करने के बाद आपके फ़ोन पे देखिएगा ये थोड़ी सी प्रोसेस होगी और थोड़ा सा वेट करिएगा। तो यहाँ पे आपके मोबाइल की स्क्रीन पे लिख के आएगा call forwarding registration was successfully. तो आपके फ़ोन पे ये जो कोड है अगर एक बार में वर्क नहीं करता है तो आप दो से तीन बार डायल करिएगा। जब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वाज सक्सेसफुल लिख किया जाए तो मान लीजिएगा ये सेटिंग आपके फ़ोन पे अप्लाई हो चुकी है। जब कभी भी आपको अपने फ़ोन पे इस सेटिंग को आपको बंद करना हो या ये सेटिंग आपको अपने फ़ोन से हटाना हो, डिसेबल करना हो, सिंपली आप अपने फ़ोन का इस तरीके से डायलर पैड ओपन करिएगा और आप अपनी airtel की सिम से एक कोड डायल करिएगा, double hash double zero two hash. ये कोड आप अपनी airtel की सिम से इस तरीके से आप डायल कर दीजिएगा। देखिए कुछ इस तरीके से, जैसे आप अपनी airtel की सिम से इस कोड को डायल करिएगा तो डायल करने के बाद थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। वेट करने के बाद आपकी स्क्रीन पे देखिए लिख के आएगा कॉल फॉरवर्डिंग इरेज सक्सेसफुली या डीएक्टिवेट सक्सेसफुली। जब यहाँ पे इरेज सक्सेसफुली किया जाए तो मान लीजिएगा आपके airtel की सिम से ये सेटिंग डिसेबल हो गई है।